फिर भाई दोस्तों, क्या हाल है तुम्हारे? तो आज का जो टॉपिक है ना, वो है Dual Aspect Concept, ठीक है। Dual Aspect Concept, Dual Aspect Concept जो है ना, सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, मैं कहता हूँ सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। क्यों है इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट? पढ़ते हैं इसको, समझते हैं, तब आपको समझ आएगा क्यों है। सबसे पहला पॉइंट लिखता हूँ, तो देखते हैं पहला पॉइंट क्या बोलता है। तो जी पहला पॉइंट लिख दिया मैंने, Dual Aspect is the foundation और बेसिक प्रिंसिपल इन accounting. अब देखो कितनी बड़ी बात लिखी है, पहला पॉइंट ही देख लो कितनी बड़ी बात लिखी है। Dual Aspect is the foundation of basic principle in accounting. अब आप सोच रहे होंगे है क्या Dual Aspect, आपको तो पता ही नहीं है ना। तो देखो फाउंडेशन या बेसिक प्रिंसिपल है accounting का, इतना भी बड़ा इसमें क्या बताया हुआ है। तो ज्यादा टाइम नहीं गवाते हम, इसको समझते हैं कि क्यों इतना फाउंडेशन क्यों बोलते हैं इसको, कि accounting जी यही कॉन्सेप्ट है जिसकी वजह से आज accounting है, ठीक है। तो जी देखते हैं कि ऐसा क्यों है, इसकी पहले डेफिनेशन पढ़ते हैं हम, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट लिख देता हूं मैं। तो जी क्या लिखा है मैंने, मैंने लिखा है every transaction has a dual और टू फोल्ड इफेक्ट। समझो बात को, समझो, हर ट्रांजैक्शन का डुअल या टू फोल्ड इफेक्ट होगा। अब आप सोच रहे हैं क्या क्या बोल क्या रहा हूं मैं, हर एवरी ट्रांजैक्शन है डुअल और टू फोल्ड एस्पेक्ट। अभी तक हम accounts पढ़ते आ रहे हैं, chapter 1 खत्म हो गया, CHAPTER 2 खत्म हो गया, ये पहली बारी बात आई कि हर ट्रांजैक्शन के डुअल या टू फोल्ड इफेक्ट होते हैं and should therefore be recorded at two places. उनको दो जगहों पे हमारे को रिकॉर्ड करना पड़ेगा। अब ये बिल्कुल आपके लिए बिल्कुल नई चीज है, बिल्कुल न्यू चीज है आपके लिए। अब, अब अकाउंट शुरू हो रहा है आपका, जो असली accounts था ना वो अब शुरू हो रहा है आपका। अब हम समझते हैं कि बात क्या कह रहे हैं। इसने बोला एक हर एक ट्रांजेक्शन के ना दो इफेक्ट होंगे, हर एक ट्रांजेक्शन कितने इफेक्ट होंगे, दो, दो इफेक्ट होंगे हर ट्रांजेक्शन के। कैसे होंगे दो इफेक्ट, समझते हैं हम। देखो जी, मान लो आपने लेनी है कार सपोज, तो जी आपने कार खरीद ली, आप गए, आपने कार को क्या कर दिया, परचेज, परचेज कार, अभी ऐसे लिख देता हूं मैं, ठीक है। आपने गाड़ी खरीदी, तो जी इस गाड़ी में क्या होगा, कुछ चीजें होंगी, क्या आएगी, गाड़ी आ गई आपके पास, लेकिन ये तो एक ही इफेक्ट हुआ, एक, एक इफेक्ट हो गया ना, एक, एक इफेक्ट क्या हुआ, आपके पास गाड़ी आ गई, आपने गाड़ी खरीदी, आपके पास अब गाड़ी है, ये क्या हुआ, ये, ये हुआ एक इफेक्ट। दूसरा इफेक्ट क्या है, ये, ये Dual Aspect Concept क्या बोलता है कि हर ट्रांजेक्शन के दो इफेक्ट होंगे, every transaction has a dual और टू फोल्ड इफेक्ट, हर ट्रांजेक्शन के दो इफेक्ट होंगे, इसलिए हम उसको दो जगह पे रिकॉर्ड करेंगे। तो एक तो आपके पास गाड़ी आ गई, दूसरा आपके पास क्या हुआ, गाड़ी आई, ठीक है आपके पास, और गया क्या आपसे, कैश।
पैसे दोगे तभी गाड़ी मिलेगी ना, पैसे दोगे तभी गाड़ी मिलेगी आपको। तो आपके से गया क्या? कैश। तो दो चीजें क्या इफेक्ट हुई, कार और कैश, दो चीजें इफेक्ट हुई। मान लो आपने गुड्स सेल किए, ठीक है, आपने गुड्स क्या कर दिए, सेल किए आपने, ठीक है, गुड्स सेल किए तो क्या हो गया, दो चीजें हिली। एक तो क्या, क्या हुआ आपके पास, क्या हुआ हिला आपके पास, एक तो आपके पास गुड्स गए आपके हाथ से, गुड्स क्या गए आपके हाथ से, ठीक है, ये कार आई थी, कैश गया था, इसमें क्या हुआ, गुड्स गए और क्या आया, कैश आया। तो दो चीजें हिल रही हैं कि नहीं हिल रही हैं, दो चीजें हिल रही हैं कि नहीं हिल रही हैं, हिल रही हैं दो चीजें। हर एक उसमें दो चीजें, दो, दो चीजें होंगी, ठीक है, या तो कुछ आएगा तो कुछ जाएगा, कुछ आएगा तो कुछ जाएगा, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, ये बोलता है। लेकिन अब सपोज आपने लिया बैंक से लोन, आपने क्या लिया है, बैंक से लोन। तो बैंक से जब लोन लेते हैं तो क्या होता है, बैंक हमारे को पैसे देता है, बिल्कुल सही, पैसे देता है बैंक हमारे को। तो आपके पास क्या हुआ, जब आपने बैंक से लोन लिया तो आपके पास क्या हुआ, कैश आया। जब आपने बैंक से लोन लिया तो आपके पास क्या हुआ, कैश आया। लेकिन गया क्या आपसे, आप बोलोगे गया तो कुछ नहीं यार, ये तो फंस गए, बड़े बुरा फंसा दिया ना मैंने, अब सोचने में मजबूत कर दिया कि नहीं। इसमें दो चीजें क्या गई, कैश आया, गया क्या, गया तो कुछ नहीं गया, जबकि उल्टा उधार चढ़ गया हमारे पे, बैंक लोन अब देना पड़ेगा, तो कभी तो देना पड़ेगा ना बैंक लोन। तो क्या है, बैंक लोन भी तो कैश आया और बैंक लोन भी आया। अब आप सोच रहे हो ये कैसे हो गया, गया आया तो ठीक है, एक चीज आएगी एक चीज आएगी, एक चीज आएगी आएगी और एक चीज जाएगी, लेकिन ये क्या हो गया कि कैश भी आ गया और बैंक लोन भी आ गया। तो जी ये तो बड़ा मुश्किल हो गया, अब ऐसे तो समझना ही बड़ा मुश्किल है। तो जी कोई नहीं, हम इसको समझते हैं, इसको भी समझते हैं हम कि ये कैसे होता है। आगे अगला पॉइंट पढ़ेंगे तो जी पता लगेगा कि ये accounts में कैसे होता है। अगला पॉइंट पढ़ते हैं, ज्यादा टेंशन लेनी है आपने, ठीक है। अब आता है थर्ड पॉइंट। तो जी क्या लिखा है मैंने, मैंने लिखा है dual effect take place in all business transaction. इस ट्रांजेक्शन में भी था जब आपने गाड़ी ली, जब आपने गुड्स बेचे इसमें भी था और इसमें भी है। आप सोच रहे हैं इसमें नहीं है, इसमें भी है। All business transaction, dual effect take place in all business transaction. ऐसी कोई ट्रांजेक्शन ही नहीं बनी जिसमें दो इफेक्ट ना हो, ऐसी कोई ट्रांजेक्शन ही नहीं बनी जिसमें दो इफेक्ट ना हो, डुअल इफेक्ट ना हो। दो चीजें हमेशा चेंज, दो चीजें हिलेंगी हमेशा, ठीक है। Also known as duality principle, इसको हम बोलते क्या है, डुअलिटी प्रिंसिपल। डुअलिटी प्रिंसिपल बोलते हैं भाई साहब इसको, डुअलिटी प्रिंसिपल। क्या होता है डुअलिटी प्रिंसिपल? यही जो डुअलिटी प्रिंसिपल है ना, इसी के बेस पे accounts बना है। आज जो accounts हम पढ़ने जा रहे हैं वो सब इसी के बेस पे है। अगर डुअलिटी प्रिंसिपल ना होता तो आज accounts ना होता, ठीक है। तो डुअलिटी प्रिंसिपल पढ़ते हैं। डुअलिटी प्रिंसिपल को समझने के लिए ना accounting इक्वेशन दी गई है, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, accounting equation, for duality principle. अब जी क्या है ये accounting इक्वेशन डुअलिटी प्रिंसिपल के लिए क्या है? ठीक है, क्या है क्या accounting इक्वेशन डुअलिटी प्रिंसिपल? हमने बोला कि डुअलिटी प्रिंसिपल है, उसके लिए एक accounting इक्वेशन बनी हुई, क्या accounting इक्वेशन बनी हुई है, इसके लिए बनी हुई है। बस अगर आपको ये समझ आ गई ना, ये समझ आ गई ना अगर आपको कि accounting equation for duality principle, तो आप, मैं बोल रहा हूं आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, आप accounts आपको आ गया, समझो आधा accounts आपको आ गया, ठीक है। तो asset is equal to liabilities plus capital. अब क्या ये क्या बात है, asset is equal to liabilities plus capital, ये है डुअलिटी प्रिंसिपल। अब इसको समझते हैं हम, ठीक है, इसको समझते हैं। वो जो बैंक लोन वाला एग्जांपल था वो भी इसमें हम कवर करेंगे, सब कवर करेंगे, इसमें आप टेंशन ना लो, ठीक है। तो जी ये मैंने पहले से लिखा हुआ है, asset is equal to liabilities plus capital. तो क्या इसका क्या मतलब बनता है आपके हिसाब से? इसका मतलब है कि आपके पास जो है एसेट, एसेट क्या होते हैं, आपके पास जो भी है आज, आज आपके पास जो भी है, आज आपके पास जो भी है वो क्या है, या तो आपने उधार लेके खरीदा हुआ है वो, या तो क्या है वो, या तो वो क्या, क्या है, उधार का है, या फिर किसका है, अपने पैसों का है। जल्दी मेरे साथ दोबारा से आपने बोलना है कि आपके पास आज जो भी है, या तो वो आप उधार का है या फिर अपने पैसों का है, या तो वो उधार का है या फिर अपने पैसों का है। सपोज इसके लिए एग्जांपल लेते हैं हम, एग्जांपल क्या लेंगे हम, सपोज मान लो आपके पास एक कार है, एक घर है, ठीक है, बिजनेस का एग्जांपल नहीं है, अभी मैं आपका एग्जांपल ले रहा हूं। आपके पास एक कार है और एक घर है, तो मान लो या, या तो ये फिर ये कार और घर क्या है आपके, एसेट है। तो ये एसेट या तो उधार से लिए में आपने किसी से उधार लेके गाड़ी ली हुई है और होम, होम भी लोन पे लिया हुआ है, तो या तो उधार पे है या फिर क्या है आपके अपने पैसों से, या फिर क्या है आपके अपने पैसों से है। तो एसेट is equal to उधार को क्या बोलेंगे हम, लाइबिलिटीज, और अपने पैसों को क्या बोलेंगे हम, कैपिटल, कि जी हम आपका अपना पैसा है। तो जी ऐसी चलती है accounting. अब इसको और समझते हैं और गहराइयों में जाते हैं इसकी और समझते हैं। मान लो, मान लो कि ये है हमारे मिस्टर एक्स, ठीक है, मिस्टर एक्स ने चश्मा बनाए थे इनको, ये दूसरे वाले स्पेक्स लगे हुए इनको, ठीक है, क्योंकि ये पढ़ते बहुत थे अपने टाइम में, ठीक है, ठीक है। तो ये मिस्टर एक्स हैं। मिस्टर एक्स ने क्या सोचा, हाथ तो बनाया नहीं, ठीक है, मिस्टर एक्स हैं, मिस्टर एक्स ने बिजनेस शुरू करना है। मिस्टर एक्स के पास पड़े हुए हैं forty lakh rupees. Mister X ने बिजनेस शुरू करना है कितने रुपीस से, फोर्टी लाख रुपीस से बिजनेस शुरू करना है इन्होंने। तो मान लो इन्होंने बिजनेस शुरू कर दिया, तो मैंने क्या बोला, बिजनेस शुरू किया तो भी दो इफेक्ट होंगे। दो इफेक्ट क्या होंगे, एक तो आपके पास कैश, कैश था इनके पास, हार्ड कैश पड़ा हुआ है इनके पास, तो जी कैश आ गया इनके पास। अब वही asset is equal to liability प्लस कैपिटल, ठीक है। तो जी इनके पास क्या आ गया, एसेट, एसेट क्या आ गया, कैश आ गया इनके पास। कैश कितना आ गया, फोर्टी लाख रुपीज। कैश कितना आ गया इनके पास, फोर्टी लाख रुपीज। और लाइबिलिटी क्या है, जीरो, कोई उधार उधार अभी तक लिया ही नहीं है, उधार लिया ही नहीं है, जीरो। और कैपिटल कितना पैसा लगाया बिजनेस में, पैसा कितना लगा हुआ है, फोर्टी लाख। तो जी दो ट्रांजेक्शन होगी इसमें, दो चीजें हिल गई, कैपिटल भी हिल गया, एसेट भी मिल गया। अब मान लो बैंक से लोन ले लिया, ये आ गया ये वाला एग्जाम्पल आपका जो आप सोच रहे थे ना, ये आ गया, आ गया ये एग्जाम्पल। अब देखो क्या है, बैंक से लोन ले लिया थर्टी लाख रुपीज का, बैंक से लोन ले लिया तीस लाख रुपए का, बैंक से क्या ले लिया, प्लस बैंक से इन्होंने अब लोन लिया है, लोन लिया कितने का, थर्टी लाख रुपीज का, ठीक है। तो जी तीस लाख रुपए का लोन ले लिया इन्होंने। तो अब क्या करेंगे, अब कैश कितना हो गया इनके पास, तीस लाख तो लोन आ गया ना, forty plus thirty, forty plus thirty कितना हो गया, forty plus thirty is equal to seventy, बिल्कुल सही। अब लेकिन अब उधार, उधार भी आ गया ना तीस लाख प्लस चालीस लाख कैपिटल, तो अब दो चीजें हिल गई, यहां भी हिला यहां भी हिला, दो इफेक्ट हुए कि नहीं हुए, दो इफेक्ट हुए कि नहीं हुए, हुए दो इफेक्ट, ठीक है। अब मान लो इन्होंने क्या किया, अब जी दो इफेक्ट हो रहे हैं, आपने देखा इसमें भी दो चीजें हिली, दो जगह हमने चालीस लाख कहां नोट किया, यहां भी नोट किया, यहां भी नोट किया, कहां नोट किया, दो जगह नोट किया। और यहां पे भी हम क्या कर रहे हैं, तीस लाख से बैंक से लोन लिया, तो यहां भी नोट किया, यहां भी नोट किया, नो, नोट कहां किया, दो जगह नोट किया, इक्वेशन को इक्वल करना है ना। अब मान लो इसी सत्तर लाख रुपए से वो क्या करता है, इसी सेवेंटी लाख रुपीज से वो क्या करता है, इस सेवेंटी लाख रुपीज से फिफ्टी लाख का तो वो घर ले लेता है, फिफ्टी लाख का क्या ले लेता है, घर नहीं सॉरी शॉप ले लेता है, बिजनेस शुरू किया ना शॉप, ठीक है, शॉप ले लेते हैं, फिफ्टी लाख का शॉप ले लेता है, ट्वेंटी लाख की क्या ले लेता है, कार ले लेता है बिजनेस के लिए। तो अब क्या लिखेंगे हम, अब क्या लिखेंगे हम, ठीक है, ओ दिख नहीं रहा होगा आपको, ठीक है, पचास लाख की शॉप ले लेता है और बीस लाख की गाड़ी ले लेता है वो। तो अब क्या होगा, अब क्या होगा जब उसने पचास लाख की शॉप ले ली और बीस लाख की गाड़ी ले ली। अब आप बोलोगे कि अब तो इस साइड को हिलेगा ही नहीं, इस साइड सेम रहेगा, इस साइड थर्टी और फोर्टी लाख ही रहेगा, लेकिन अब इक्वेशन क्या हो जाएगी, अब इक्वेशन देखो, इक्वेशन देखो, इसके पास क्या हो गया यहाँ पे, अब कैश इसका जीरो हो गया, सत्तर लाख थे खर्च दिए, अब इसके पास क्या आ गई, इसके पास आ गई शॉप, कितने की शॉप, कितने की आ गई इसके पास, फिफ्टी लाख की, प्लस इसके पास कार कितने की आ गई, ट्वेंटी लाख की, प्लस अब इसके पास कैश कितना है, जीरो, और क्या हो गया, तीस लाख क्या है, लाइबिलिटी, और ये क्या है, कैपिटल, कैपिटल कितनी है, चालीस लाख, ठीक है, और ये क्या है, एसेट्स। तो अब आप बोलोगे इसमें दो चीजें कैसे हिली, तो जी शॉप आई तो कैश हिला, कार आई तो भी कैश हिला, तो वही बात होगी, शॉप ली तो क्या हो गया, कैश तभी भी हिला है, कार लिए तो भी क्या हुआ है, तभी भी, तभी भी कैश हिला है। तो दो जगह इफेक्ट, इफेक्ट कहां पड़े, दो जगह, एक तो जब शॉप ली तो शॉप पे इफेक्ट पड़ा, मतलब एक न्यू चीज आ गई हमारे पास, और इफेक्ट किस पे पड़ा, कैश पे, दो चीजों पे। जब कार आई तो कार पे इफेक्ट पड़ा, दूसरा कहां पड़ा, कैश पे। अगर आपको अभी समझ आ रहा है, नहीं समझ आ रहा तो थर्ड चैप्टर ना हमने पढ़ना ही यही है, थर्ड चैप्टर में हमने मेन चीजें पढ़नी यही है, मतलब नेक्स्ट चैप्टर में, ठीक है, तो आपको अच्छे समझ आ जाएगी। अभी मैंने आपको ये आइडिया दिया है सिर्फ, अभी मैंने आपको सिर्फ ये आइडिया दिया है कि दो चीजें हिलती हैं, ठीक है। तो यहां पे मैं लिख देता हूं आपके पास जो भी है, या तो वो आपके पास उधार का है या फिर आपके पास अपने पैसों का है। तो आज इस टाइम मिस्टर एक्स के पास जो भी था, उसके पास कुछ शॉप थी और गाड़ी थी, जो भी था, या कुछ तो वो उधार पे था और कुछ उसका अपने पैसों पे था, यही accounting प्रिंसिपल बोलता है। तो हम अब इस, इस इक्वेशन की थ्योरी पढ़ते हैं। इस इक्वेशन में कुछ थ्योरी लिखा है, this equation states that, अब आपको समझ आएगी, this equation states that तो जी देखो asset is equal to liabilities plus capital ठीक है, क्या है? दिस इक्वेशन स्टेट्स दैट क्या है इस इक्वेशन का मतलब? मैंने आपको समझाया है अभी, थोड़ा इसकी थ्योरी भी पढ़ लेते हैं बुक की language asset of business are always equal to claim of owners and the outsider asset जो है वो किसके इक्वल होंगे? क्लेम ऑफ़ ओनर और claim of outsider claim of owner is called capital claim of outsider is called liability तो जी जो ओनर के अपना होता है ना, जो ओनर का अपना पैसा होता है, उसको हम बोलते हैं कैपिटल तो इसको क्या बोलेंगे हम? अपना पैसे को क्या बोलते हैं हम? कैपिटल और जो ओनर ने उधार लिया होता है ना तो वो मतलब उधार अगर वापस नहीं कर पाया तो वो किसका सामान हो जाएगा? अगर मान लो होम लोन लिया है, आपको दिख नहीं रहा होगा, अगर मान लो होम लोन लिया है तो वो किसका हो जाएगा? होम लोन लिया है अगर तो वो होम लोन किसका हो जाएगा? वो हो जाएगा होम किसका हो जाएगा? बैंक का हो जाएगा। तो इसलिए क्लेम ऑफ़ आउटसाइडर क्या बोलेंगे उसको हम लाइबिलिटी जो मतलब उधार है। ठीक है तो जी जो हमने लिया, आज हमारे पास जो भी है, या तो वो उधार पे है या फिर हमारे अपने पैसों पे है, पर है तो हमारे पास ही ना। अगर मान लो घर लेते हैं, होम लोन लेते हैं, तो तो भी होम किसका है? हमारा है, ठीक है, लेकिन अभी उसका उधार देने को है, अगर नहीं दे पाए तो बैंक जब्त कर लेता है घर को। तो बिल्कुल यही था कॉन्सेप्ट, थोड़ा लंबा चले गया पर ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, इसको ध्यान से पढ़ना है आपने, ठीक है। तो जी इस वीडियो में इतना ही था, अगली वीडियो में हम नए कॉन्सेप्ट के साथ आएँगे। नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, डाउनलोड करो नोट्स को, और इस कॉन्सेप्ट में अगर कुछ भी समझना आए पूछ लो बस मेरे से, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट जो है ना ये आपका बेस है accounting का, ठीक है। तो इतना ही था इस वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।